हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। गाइस हम लोग आज से शुरुआत कर रहे हैं MHT-CET की सीरीज, ठीक है। तो गाइस ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का पहला चैप्टर हम लोग शुरुआत करेंगे MHT-CET के लिए। सॉलिड स्टेट जो है हमारा चैप्टर, ठीक है, हमारे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का सिलेबस कंप्लीट करना है इस सीरीज में पूरा। उसके बाद फिर हम लोगों को इलेवेंथ स्टैंडर्ड के सारे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स भी कवर करना है दोस्तों, ठीक है। तो बने रहेगा हमारे चैनल के साथ दोस्तों। हम लोग पहला अभी चैप्टर शुरुआत करेंगे, वो है सॉलिड स्टेट, ठीक है। सॉलिड स्टेट में इस चीज में हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे बच्चों, यहाँ पे हमें डेफिनेटली आपने हमारे वीडियोस तो देखे ही होंगे जो ऑलरेडी you know offline videos हमारे थे, uh, वही कंटेंट एग्जैक्टली क्या है वो हम लोग करेंगे यहाँ पे। और उस चैप्टर के बाद वो कंटेंट एक बार रिकॉल करने के बाद फिर हम लोग इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज, इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज यानी प्रीवियस ईयर के एमसीक्यूज भी दोस्तों हम लोग कंप्लीट करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये ये जस्ट रफली प्लानिंग रहेगा जहाँ पे जो मेन कंटेंट है उसके ऊपर फोकस करेंगे and then after will go for the PYQs। समझ में आ गया दोस्तों? तो शुरुआत कर लेते हैं सॉलिड स्टेट की, ठीक है। सॉलिड स्टेट में दोस्तों पहले तो है that is introduction and all, इतना इसका कोई जरूरत है नहीं, ठीक है। So will go for that types of solid. कौन से टाइप है दो, दोस्तों? Crystalline solid and amorphous solid. तो क्रिस्टलाइन सॉलिड में क्या रहेगा बच्चों? क्रिस्टलाइन सॉलिड में रेगुलरिटी ऑफ द अरेंजमेंट, ठीक है। क्रिस्टलाइन सॉलिड में क्या होगा दोस्तों? That is regularity in the arrangement. तो आपको याद रखना है regularity in the arrangement. Crystalline solid have sharp melting point and they are anisotropic, okay. ये चीज के ऊपर दोस्तों फोकस करना, एनिसोट्रॉपिक, ठीक है। Crystalline solids are what? Anisotropic, ठीक है। चलो दूसरा type amorphous solid. Amorphous solid में irregularity in the arrangement, right. Amorphous solid में this this is isomorphous actually, this one, हाँ amorphous solid. So irregularity in the arrangement. उसके बाद क्या है दोस्तों? Do not have sharp melting point and more importantly they are isotropic. तो अमॉर्फस सॉलिड आइसोट्रॉपिक है दोस्तों, एंड क्रिस्टलाइन सॉलिड जो है, क्रिस्टलाइन सॉलिड क्या है दोस्तों? तो क्रिस्टलाइन सॉलिड है एनिसोट्रॉपिक, ठीक है, anisotropic and isotropic and the example that you all know, आपको पता ही है कैसे एग्जांपल्स है वो, ठीक है। जो भी आपको पता है घर पे जो कॉमन सॉल्ट है वो क्रिस्टलाइन सॉलिड है, जो सॉल्ट एनालिसिस के लिए सॉल्ट करते हैं वो क्रिस्टलाइन सॉलिड है दोस्तों, ठीक है। तो ये आज सारी चीजें आपको पता ही है, अंडरस्टूड? ओके, चलो आगे बढ़ लेते हैं फिर। इसके बाद फिर हमें कहाँ पे जाना है? हमें जाना है सीधा you know types of crystalline solid के ऊपर। कितने क्रिस्टलाइन सॉलिड के कितने टाइप है दोस्तों? बारहवीं का एग्जाम दे दिया तो पता ही है कितने क्रिस्टलाइन सॉलिड के टाइप्स है, चार टाइप है, दैट इज आयोनिक क्रिस्टल और ionic solid, molecular crystal, covalent network solid and metallic solid, बराबर है। ओके, क्या क्या पॉइंट्स है रिकॉल करना है जल्दी जल्दी, राइट। तो क्रिस्टलाइन सॉलिड, क्रिस्टलाइन सॉलिड में पहला आयोनिक सॉलिड। आयोनिक सॉलिड में होगा क्या दोस्तों, एक लॉजिक लगा लेना है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे तो थियरी पार्ट लेना नहीं है आपको, जो क्वेश्चन है उसके ऑप्शंस चार, उसमें से मोस्ट प्रोबेबल आंसर आपको या ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है दोस्तों। फिर कैसे करेंगे, आपको वो कंटेंट याद रखना है, राइट, उसमें क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो याद रखनी है, और जब भी एमसीक्यू अटेम्प्ट करोगे तो एक एक आंसर को आपको एलिमिनेट करते जाना है। ये अगर प्रोसेस आप फॉलो करोगे तो आपको यू नो करेक्ट आंसर की तरफ आप, आप, आप डेफिनेटली फोकस कर पाओगे। तो उसके लिए कंटेंट जानना बहुत जरूरी है, जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होना बहुत जरूरी है दोस्तों, ठीक है ना। तो फिर आयोनिक सॉलिड, अब यहाँ पे लॉजिक भी आपका काम आ जाएगा। आयोनिक सॉलिड है तो आयंस होंगे, राइट, तो आयंस है बॉस। उसके बाद फिर उसके बॉन्ड कैसा होगा, तो बॉन्ड है आयोनिक बॉन्ड, बराबर है, उनका आयोनिक बॉन्ड है तो strong force of attraction, melting point boiling point higher है, राइट। और सॉलिड स्टेट में इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी नहीं है, बट आयोनिक सॉलिड में या फिर आयोनिक सॉल्यूशन में उसकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स है जो चार से पाँच पॉइंट है। एंड देन एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स जो आपको पता है, कैटायन एंड एनायंस को मर्ज कर दो, लाइक के सी एल बराबर हो गया आपका के सी एल, देन आपका N A C L, K B R, K I, ये सारे कुछ एग्जाम्पल्स आप यूज कर सकते हो as ionic solid. Then covalent network solid, यहाँ पे covalent network solid, covalent, covalent मतलब होगा वहाँ पे क्या, कोवेलेंट बॉन्ड। तो यहाँ पे कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स एटम है, कोवेलेंट बॉन्ड है, ये भी हार्ड है, इसलिए melting point boiling point high है, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी पुअर है दोस्तों, ठीक है। एग्जाम्पल डायमंड कॉर्ड्स, ये, ये कुछ एग्जाम्पल है जो उसके ऊपर आपको फोकस करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे आपको शायद आइडेंटिफाई करने के लिए आ जाए, सॉरी, कि identify the covalent network solid from the following and आपको ऑप्शंस देंगे। तो डायमंड एक कोवेलेंट नेटवर्क सॉलिड है, क्वार्ट्ज एक क्वार्ट्ज, उसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी याद रखना दोस्तों, एस आई ओ टू, वो कोवेलेंट नेटवर्क सॉलिड है, ठीक है। नेक्स्ट इज मॉलिक्यूलर सॉलिड और molecular crystal, constituent particles molecule, यहाँ पे different type of force of attraction. Molecular crystal में तीन वेरी इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होंगे बच्चों। कौन कौन सा है, तो डाइपोल डाइपोल इंटरैक्शन है, लंदन डिस्पर्शन फोर्स है एंड इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। ध्यान में रखना है इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग, इसके ऊपर एमसीक्यू आपका हो सकता है। तो ये इंटर, देखो हाइड्रोजन बॉन्डिंग के दो टाइप है, intramolecular hydrogen bonding and intermolecular hydrogen bonding. तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग कौन सा है दोस्तों, इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग, कौन सा वाला, intermolecular hydrogen bonding. Done. And ये भी soft, poor electrical conductivity. Examples, focus on example, solid HCl, solid H2O, solid CH4, uh, solid H2, solid NH3, solid HF, ये कुछ एग्जाम्पल्स है दोस्तों। डन। चलो ये भी हो गया हमारे, बट यहाँ पे बच्चों ये intermolecular hydrogen bonding, force of attraction, dipole dipole interaction, ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं related to the molecular crystals, तो ये ध्यान में रखेंगे। And the last one metallic crystals. Metallic crystals यानी मेटल, तो मेटालिक बॉन्ड होगा दोस्तों। मेटल की क्या प्रॉपर्टीज है, मेलिएबिलिटी है, डक्टिलिटी है, कंडक्ट, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है, thermal conductivity, all these properties contain by these molecular solids. जो आपने लोअर क्लास में मॉलिक्यूलर मेटालिक, सॉरी मेटालिक, uh, सब्सटेंस के बारे में सुना है, व्हाट आर मेटल्स, टेंथ में चैप्टर था मेटल नॉन मेटल, वही प्रॉपर्टीज को आपको यहाँ पे लर्न करना है। मेलिएबल है, डक्टाइल है, मेटालिक एलिमेंट है, थर-, हाई थर्मल इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी एंड सारे मेटल्स जो याद है आपको, potassium, sodium, calcium, magnesium, zinc, ठीक है, वेनेडियम, ये सारे एग्जाम्पल आप यहाँ पे नोट कर सकते हो। डन, चलो ये भी चीज कंप्लीट हो गई दोस्तों, that is types of crystalline solid भी हमने कंप्लीट कर लिया, ठीक है। उसके बाद यूनिट्स, अब unit and unit cell and the types of unit cell. Okay, ये यूनिट सेल यानी क्या, जो अगर, अ, सी कोई भी क्रिस्टल में सबसे छोटा जो पार्ट है, that smallest repeating structural unit, उसको क्या बोलते हैं बच्चों हम लोग, यूनिट सेल कहते हैं। तो ये देखो unit cell, smallest structural unit cell, uh, uh, smallest structural unit of the, uh, say crystalline solid, that is unit cell. और उसके टाइप सिंपल और primitive cubic unit cell, body centred cubic unit cell, face centred cubic unit cell and end centred cubic unit cell. तो ये यू नो, uh, यूनिट सेल के type. Okay, body centred unit cell, cubic unit cell नहीं एक्चुअली, प्रिमिटिव और simple unit cell, body centred unit cell, face centred unit cell and body, uh, base centred unit cell, base centred या एंड सेंटर्ड भी कहते हैं दोस्तों इसको। ओके, चलो इसके बाद फिर ये हो गया। देन फिर will go for the crystal system. Crystal system में आपको ध्यान में रखना है ये क्यूबिक सिस्टम, क्यूबिक सिस्टम कितनी है देख लो तो, तो cubic system I mean to say total, uh, crystal system कितनी है, तो, uh, 7 क्रिस्टल सिस्टम्स है दोस्तों। Cubic system, tetragonal system, orthorhombic, rhombohedral, monoclinic, triclinic, hexagonal. ये नाम पे ऊपर आपको फोकस करना पड़ेगा। इसमें आपको यू नो डिफरेंट, uh, ऑप्शंस आएंगे इंक्लूडिंग वन ऑफ दिस, ठीक है, जहां पे आपको कहेंगे कि crystal system, identify the perfect crystal system, so इसमें से ये कोई भी एक ऑप्शन हो सकता है correct option, monoclinic, triclinic, hexagonal, cubic, tetragonal, orthorhombic, rhombohedral, ये आपको क्यूबिक सिस्टम याद रखना है दोस्तों। ओके, चलो आगे बढ़ लेते हैं दोस्तों। Now then will go for the cubic system, this one, that is crystal system, जिसमें मेन इस चैप्टर में हमें क्यूबिक सिस्टम के ऊपर फोकस करना है। कितने टाइप के क्यूबिक सिस्टम है? तीन टाइप के क्यूबिक सिस्टम है। देखो यूनिट सेल चार टाइप के दोस्तों, simple unit cell, body centred unit cell, face centred unit cell, base centred unit cell. But cubic system तीन है, कौन से? Simple cubic unit cell, SC कहते हैं उसको, body centred cubic unit cell, face centred cubic unit cell. अगर आप डायग्राम पे फोकस कर लेंगे तो आपको वो सीधा सीधा क्लियर हो जाएगा कि क्या एग्जैक्टली है। ये डायग्राम पे फोकस कर लो पहले, सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल, जहां पे एक यूनिट सेल जहां जिसका जो वन बाई एट पार्ट हर एक कॉर्नर पे रहेगा। बॉडी सेंटर्ड यूनिट सेल में along with the 1 by 8 part, one particle present in the centered, and face centered unit cell एक particle रहेगा at all 8 corners and the rest of the 3 particles are present you know opposite of the three face, opposite of the 6 faces, ठीक है। तो ये हमारा simple cubic, body centered cubic unit cell and face centered cubic unit cell, ठीक है। चलो ये भी कंप्लीट कर लिया हमने।
Number of particles, number of particles ये ये बहुत ही हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा कि किस तरह से नंबर ऑफ पार्टिकल्स आइडेंटिफाई करेंगे। तो प्रिमिटिव यूनिट सेल और सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल में नंबर ऑफ पार्टिकल देखो, एक ही टोटल कॉर्नर्स कितना है, एट कॉर्नर्स है, राइट। और जो पार्टिकल है वो इक्वली एट कॉर्नर्स पे डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो one by eight part of the particles into eight, तो eight eight get cancel, so the total number of particle one particle, किसमें, तो वन पार्टिकल है सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल में। सिमिलरली बीसीसी में टू पार्टिकल्स हैं एंड एफसीसी में फोर पार्टिकल्स है, ठीक है। कैसे आए क्यों आए वो छोड़ो, जस्ट नंबर ऑफ पार्टिकल्स कितने याद रखो, वो क्यों आए कैसे होता है वो वहां पे हमें ध्यान रखना है, ओके। चलो डन। अब यहाँ पे बच्चों ये this is the formula, the formula related with the the density, ठीक है। डेंसिटी के लिए ये सारे फॉर्मूलेज बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो density related, volume of the unit cell related आपको फॉर्मूलेज याद रखना है। जैसे volume of unit cell is A cube, okay. What is A बच्चों, ए यहाँ पे क्या होता है, what is this A, A stand for edge length, ठीक है। ए क्या है, एज लेंथ है, राइट। उसके बाद mass of a unit cell, mass of a unit cell is equal to M into N. अब एम यानी बच्चों mass of that component and N यानी एवोगाड्रोस नंबर, यानी number of part, particle present in the one cell, that is uh, n. Actually small n is uh, uh, the number of particle present in the cubic unit cell. ये n is the Avogadro's number actually, ठीक है। तो n number of particle present in the unit cell वो क्या होगा, टू, वन या फिर फोर। वन किस में होता है, सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल में। टू किस में होगा, बीसीसी में, एंड फोर किस में होगा, एफसीसी में, ठीक है। चलो density mass upon volume, simple से चीज है, मास अपॉन वॉल्यूम ध्यान में रखना है, मास अपॉन वॉल्यूम, ठीक है। And finally molar mass of the substance M into N A, M यानी mass and N A that is Avogadro's number. Avogadro's number कितना है दोस्तों, ये देखो six point zero double two into ten to twenty three. And finally ये सारे जो अगर हम पॉइंट्स है उसको मर्ज कर ले तो हमें इक्वेशन मिलेगा, that is rho is equal to N into M upon A cube into N A, जहां पे रो यानी डेंसिटी है, ठीक है। एन यानी क्या दोस्तों, एन यानी number of particle present in the cubic unit cell, M molar mass, A यानी edge length and N A is the Avogadro's constant, that is six point zero two two into ten to twenty three, ठीक है दोस्तों। चलो इतना भी कंप्लीट कर लिया है हमने। अभी इसके बाद फिर हमें चले जाएंगे पैकिंग ऑफ अ क्रिस्टल्स में। पैकिंग ऑफ अ क्रिस्टल्स में वन डायमेंशन, टू डायमेंशन, थ्री डायमेंशन, ठीक है, वॉइड्स एंड ऑल, ये सारी चीजों के ऊपर फोकस करेंगे। But the most important part जो कि MHT CET के लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों, दैट इज कोऑर्डिनेशन नंबर। क्या याद रखना है, कोऑर्डिनेशन नंबर। तो different types of packing system and along with that coordination number आपको याद रखना है। ये जो डायग्राम आप देख सकते हैं, ये इसको कहेंगे पैकिंग इन वन डायमेंशन, और यहाँ पे एक स्पीयर है जो दूसरे दो अदर स्पीयर्स को अटैच्ड होंगे, ठीक है। एक अगर ये स्पीयर हम लोग कंसिडर कर लेते हैं तो ये दो अदर स्पीयर्स को अटैच है, and that's why the coordination number of this packing in one dimension is two, ठीक है। कोऑर्डिनेशन नंबर यानी क्या दोस्तों, एक स्पीयर यानी एक पार्टिकल कितने दूसरे अदर पार्टिकल्स को अटैच्ड होता है, ये that that represents the coordination number, ठीक है। चलो आगे बढ़ लेते हैं। नेक्स्ट इज stacking of a square close pack layers. तो यहाँ पे दोस्तों आपको दो टाइप के अरेंजमेंट मिल जाएगी, उसको बोलेंगे A A type of arrangement in two dimension, in this is of three dimension, no, एक मिनट, टू डायमेंशन पे पहले चले जाते हैं, या this is two dimension, close packing in two dimension, जिसमें दो टाइप के पैकिंग है, आप देख सकते हैं A A A type and other one is A B A B type, ठीक है, A A A A type and A B A B type. A A type क्या है दोस्तों, तो एक ही पॉइंट से, एक स्टार्टिंग पॉइंट से स्पीयर्स को अरेंज करेंगे हम लोग, उसके ऊपर एग्जैक्टली दूसरा, उसके ऊपर तीसरा, चौथा, लाइक दिस वे हम लोग अरेंज करेंगे। अगर ऐसे अरेंज किया तो एक जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स है दोस्तों, ये कितने पार्टिकल्स को अटैच्ड होता है, वो चार पार्टिकल्स को अटैच्ड होता है, एक पार्टिकल्स चार नेबरिंग पार्टिकल्स को अटैच्ड है, and that's why coordination number वहां पे फोर है। देखो two dimension A A A type, coordination number four. अब टू डायमेंशन में A B A B type, पहले ए एक अरेंजमेंट कर लेंगे और उसके बॉटम में या, या फिर कह सकते हो उसके डिप्रेशन में दूसरी स्पीयर, दूसरी रो हम लोग स्टार्ट करेंगे इस वे से, राइट ना, ऐसे दिस वे, राइट। तो फिर ये ए टाइप, ये बी टाइप, फिर वापस ए टाइप, ये बी टाइप, तो A B A B type arrangement जिसमें एक नेबरिंग स्फीयर छह का नेबरिंग पार्टिकल्स को अटैच्ड है, तो उसको कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है दोस्तों। ओके, अब ये थ्री डायमेंशन के लिए आ गया। थ्री डायमेंशन में भी यहाँ पे A A A type, A B A B type है दोस्तों, तो ए ए टाइप में कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स अगेन, जहां पे एक पार्टिकल सिक्स नेबरिंग पार्टिकल को अटैच्ड है। This is stacking of a two hexagonal close pack layers, ठीक है, जिसमें A B A B type of arrangement और A B A B type of arrangement में वहां पे वॉइड भी फॉर्म होंगे दोस्तों। वॉइड कैसे फॉर्म होंगे, एक ए टाइप के अरेंजमेंट उसके ऊपर उसके डिप्रेशन में रख दिया, दूसरे क्रिस्टल वापस से ए फिर बी ऐसे करेंगे, तो आपकी उस अरेंजमेंट में कुछ गैप रह जाएगा यू नो दो लेयर्स के बीच में, तो उसको कहते हैं वॉइड दोस्तों। और वो वॉइड कौन, कौन सा होगा, तो वहां पे टेट्राहेड्रल वॉइड बनने के चांसेस है, as well as you know formation of a octahedral void, ठीक है, tetrahedral void and the octahedral void, ठीक है। तो टेट्राहेड्रल वॉइड तो over you know that overlapping of a triangular void from the two layers together from an octahedral void which is surrounded by six pairs. तो यहाँ पे कोऑर्डिनेशन नंबर कितना हो जाएगा दोस्तों, छह कोऑर्डिनेशन नंबर हो जाएगा, that is A B A B type में, ठीक है। चलो आगे बढ़ लेते हैं। Next after that will go for this one packing in three hexagonal close pack layer, third hexagonal close pack layer two तो हमने ऑलरेडी कर लिया। तो यहाँ पे अरेंजमेंट जो है दोस्तों that is you know A B A B type, okay, that is also called as CCP या फिर H C, H C P या फिर F C C, F C C यानी face centred cubic unit cell, H C P यानी hexagonal close pack and CCP यानी क्यूबिक क्लोज पैक, राइट। अब यहाँ पे आपको अरेंजमेंट जो है ये आपको डिफरेंट वे से मिलेगी। पहले ए ए ए ए टाइप हो गया, उसके बाद A B A B type हो गया, अब तीसरा है that is A B C A B C type, you can see over here, ये वाला A B C A B C A B C type, ठीक है।
ये देख सकते हैं A B C A B C type of arrangement, ठीक है। तो all these three arrangements are different, hexagonal close packing, cubic close packing या फिर एफसीसी भी कहेंगे यहाँ पे, अंडरस्टूड, ओके। तो this type of arrangement you will be getting. तो दो डिफरेंट वेज है, एक तो A B A B type of arrangement करेंगे तो हेक्सागोनल क्लोज पैक मिलेगा आपको, या फिर आप A B C A B C type तो क्यूबिक क्लोज पैक लेयर्स मिल जाएगा आपको, that is also called to be a FCC only. Done. चलो आगे फिर पैकिंग एफिशिएंसी, या पैकिंग एफिशिएंसी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जहां पे simple cubic unit cell, body centred cubic unit cell and face centred cubic unit cell, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा, that is for packing efficiency. Packing efficiency में एक यूनिट सेल में अगर एक पार्टिकल है तो वो कितना पैक्ड है, यानी फील्ड कितना है और एम्प्टी स्पेस कितना है, वो ध्यान में रखना है। पैकिंग एफिशिएंसी के लिए ये फॉर्मूलेज बच्चों इंपॉर्टेंट है दोस्तों, फॉर्मूले बहुत इंपॉर्टेंट है, that is radius of a simple cubic unit cell R is equal to A by two, ये फॉर्मूले से आपको ध्यान में रखना है, R is equal to A by two, that is for simple cubic unit cell. उसके बाद फिर volume of a sphere, that formula is also important, that is volume of a sphere for किसके लिए, for simple cubic unit cell, pi a cube divided by six, ठीक है, pi a cube divided by six, ये फॉर्मूला पूछ लेंगे कभी कभार एग्जाम में। Total volume, that is total volume एक ही पार्टिकल है तो जो volume into one number of particle, तो pi a cube divided by six only होगा। And then finally packing efficiency, packing efficiency दोस्तों नंबर याद रखो, that is 52.36 for simple cubic unit cell. उसके अपोजिटली एम्प्टी स्पेस, एम्प्टी स्पेस कितना हो जाएगा दोस्तों, दैट इज 47.44, परसेंट। तो एम्प्टी स्पेस भी पूछेंगे या फिर कभी कभार वो पैक्ड कितना है उसमें ही पूछेंगे। Same way for the, uh, this one BCC, BCC के लिए भी formula R is equal to root three by four into A, ये फॉर्मूला याद रखना है। वॉल्यूम ऑफ यूनिट सेल के लिए, वॉल्यूम ऑफ स्फीयर के लिए क्या फॉर्मूला है, that is under root three pi a cube divided by sixteen, that formula is important. Total volume, जो भी वॉल्यूम है दोस्तों, ये जो वॉल्यूम है बीसीसी में पार्टिकल कितने होता है दो, तो उसमें इंटू टू कर लेंगे तो ये टोटल वॉल्यूम हो गया। And finally packing efficiency, BCC की packing efficiency thirty से thirty, uh, sixty eight and then empty space is thirty two, ठीक है। ये हमने थियोरी में भी जब हम एचएससी पढ़ रहे थे वहां पे भी हमने ये किया था दोस्तों, ओके। चलो तो ये हो गया फॉर बीसीसी। अब now will go for FCC. FCC के लिए वही formula is important again, that radius R is equal to A, uh, upon two root two, R is, uh, R is equal to A by two root two, that is the formula. Packing of a spheres के लिए funnel formula pi a cube divided by twelve root two and total sphere जो भी होगा whatever that pi a cube divided by twelve a root two into four, four क्यों, क्योंकि एफसीसी में चार पार्टिकल्स होते हैं। एंड फाइनली पैकिंग एफिशिएंसी 74% है दोस्तों एंड एम्प्टी स्पेस 26%, ठीक है। ये 2009 में क्वेश्चन भी आया था, आया था I think. And these are the formulas which is related with the, uh, say the number of, uh, say, uh, कह सकते हैं unit cell and the number of atom present in the specific mass of a substance. अगर समझ लो कि मास है, mass is represented by x gram, तो उसके लिए नंबर ऑफ पार्टिकल्स के लिए फॉर्मूला क्या है, x into n upon a pi, rho, sorry rho a cube, ठीक है, x into n upon rho a cube. Number of unit cell in x gram of metal, that is x divided by rho a cube, ठीक है। तो बच्चों ये दोनों फॉर्मूलेज देख लो। तो यहाँ पे पार्टिकल इन एक्स ग्राम अगर मास है और उसमें पार्टिकल फाइंड करना है तो x into n upon rho a cube, and अगर यूनिट सेल फाइंड करना है तो ये मास निकाल दो, ये नंबर ऑफ पार्टिकल्स निकाल दो, x into, uh, x divided by rho a cube, जहां पे एक्स यानी मास ऑफ दैट सब्सटेंस होगा, and the number of unit cell है जो क्या है, v divided by a cube, ठीक है। और ये फॉर्मूला तो हमें पता ही है, rho is equal to N into M upon a cube into N A, okay. चलो तो डन गाइस, तो ये हमें यहाँ पे हमारा ये चीजें ऑलमोस्ट कंप्लीट कर ली है हमने, packing efficiency and all, okay. तो गाइस ये सारी चीजें थी हमारे अप टू पैकिंग एफिशिएंसी, ठीक है। ओके, अब दोस्तों यहाँ पे हमें अभी जाना है that is defect, defect in crystals. Defect में तीन मेजर टाइप्स है, that is, uh, point defect, line defect and plane defect. But हमें इस चैप्टर में यू नो, uh, uh, पॉइंट डिफेक्ट के बारे में स्टडी करनी है। पहला तो है वैकेंसी डिफेक्ट, आप देख सकते हैं डायग्राम, डायग्राम देख लो तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा वैकेंसी डिफेक्ट क्या है, या जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स है उसकी वैकेंसी क्रिएट हो जाएगी। वैकेंसी क्रिएट होने से बच्चों दो तीन चीजें ध्यान में रखनी है, यानी एक तो चीज होगा, देखो एक कॉमन चीज है सबके लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है, सारे टाइप्स के, चाहे पहले तीन चार टाइप डिफेक्ट के लिए तो वही यूज होगा। दैट इज पहली चीज तो मास डिक्रीज हो रहा है या कम हो रहा है वो देखना है, एंड मास डिक्रीज होगा तो फिर वहां पे डेंसिटी डिक्रीज होगी, अगर मास इंक्रीज हो रहा है तो डेंसिटी इंक्रीज होगी, ये चीज आपको ध्यान में रखना। और मास में कोई चेंज नहीं तो डेंसिटी चेंज नहीं होगी, ठीक है। तो चलो दोस्तों यहाँ पे देख लो, ये पार्टिकल तो मिसिंग है तो मास कम हो जाएगा, अगर मास कम है तो वहां पे डेंसिटी डिक्रीज हो जाएगी। देखो mass decreases, density decreases, done, ये वैकेंसी डिफेक्ट के लिए। Next is short, uh, self interstitial defect. Self interstitial defect में क्या होगा, एक तो देखो दो, अ, वैसे वे है, डिफरेंट वे है इंटरस्टिशियल डिफेक्ट के। इंटरस्टिशियल डिफेक्ट यानी एक जो पार्टिकल कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल का रोज है उसके गैप में छोटे पार्टिकल्स एक्वायर कर लेंगे। एक तो सिमिलर टाइप ऑफ पार्टिकल वो गैप में आ जाएगा, एडिशनल पार्टिकल है तो एडिशनल पार्टिकल यानी मास इंक्रीज हुआ, मास इंक्रीज हुआ तो बच्चों डेंसिटी क्या हो जाएगी, इंक्रीज होगी, मास इंक्रीज होगा डेंसिटी इंक्रीज होगी। दूसरे केस में रेगुलर साइट में से वो पार्टिकल शिफ्ट हो जाएगा और इंटरस्टिशियल गैप में आ जाएगा, यानी कोई एडिशन नहीं, कोई रिमूवल नहीं, बराबर है। तो फिर यहाँ पे डेंसिटी एंड यू नो, uh, मास दोनों अनचेंज रहेगा दोस्तों। नेक्स्ट है शॉटकी डिफेक्ट। शॉटकी डिफेक्ट ये वैकेंसी डिफेक्ट ही कह सकते हैं, बट ये सिर्फ किसके लिए होगा, ये होगा फॉर स्पेशली आयोनिक कंपाउंड। तो स्मॉलर पार्टिकल्स That is you can say smaller and bigger both actually, that is cation as well as anion दोनों रेगुलर साइट में से मिस हो जाते हैं। ओके, दोनों मिस हो रहा है। देखो जितने कैटायन मिस हो रहा है उतने ही, अ, यू नो वैकेंसी क्रिएट कर रहा है एनायन भी, यानी उसके एक तो हमें पता ही जाएगा इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी तो मेंटेन रहेगी, बराबर है, बट डेंसिटी डिक्रीज हो जाएगी। क्यों? क्योंकि मास डिक्रीज हो गया तो डेंसिटी डिक्रीज हो जाएगी। कुछ एग्जाम्पल्स है उसके, NaCl, AgBr, KCl, ये कुछ एग्जाम्पल्स है, right. Okay, now next is Frenkel defect. Frenkel defect में रेगुलर साइट में से स्मॉलर पार्टिकल इंटरस्टिशियल गैप में आ जाएंगे। आप इसको इंटरस्टिशियल पोजीशन या इंटरस्टिशियल डिफेक्ट भी कह सकते हैं। यहाँ पे, आ, ना तो कुछ एडिशन हो रहा है, ना कुछ, अ, यू नो एलिमिनेशन हो रहा है, कोई पार्टिकल मिस नहीं हो रहा, वैकेंसी क्रिएट नहीं हो रही, कुछ नहीं, सिर्फ इंटरस्टिशियल गैप में आ रहा है। तो फिर डेंसिटी अनचेंज्ड है, मास भी अनचेंज है, इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी वहां पे मेंटेन होगी रहेगी। Example AgCl, AgBr, AgI, CF2, ये कुछ एग्जाम्पल है दोस्तों, ठीक है। फ्रेंकल डिफेक्ट के बाद इंप्योरिटी डिफेक्ट, यानी इंप्योरिटी यानी अनवांटेड पार्टिकल्स, तो रेगुलर साइट्स में अनवांटेड पार्टिकल्स आ जाएंगे दोस्तों एंड टोटल प्रॉपर्टीज चेंज हो जाएगी, right. This is all about the impurity defect. Impurity defect एक और चीज आ जाती है जहां पे समझ लो कोई एक पा-, एक सॉलिड है मटेरियल और हमने कुछ, अ, यू नो अनवांटेड सॉल्ट उसमें डाल दिए, तो maybe regular site of a cation will be replace by the different, uh, से कैटायन, जो इंप्योरिटी कैटायन है वो, और वो भी उसका हायर ऑक्सीडेशन स्टेट होगा। जैसे कि आप NaCl में, अ, यू नो, स्ट्रोंटियम के सॉल्ट डाल दो तो फिर Na का जो रेगुलर साइट है replace by SR, but problem ये है कि Na को प्लस वन चार्ज होता है, Sr को प्लस टू चार्ज होता है। फिर क्या होगा, इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी तो मेंटेन होनी चाहिए, फिर एक रेगुलर साइट में से दूसरे रो में से एक और Na प्लस आयंस मिस हो जाएगा, यानी overall number of a positive charge and a negative charge are same over here, ठीक है। पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज क्या होंगे बच्चों, सेम रहेंगे, बट वैकेंसी क्रिएट तो जरूर हो जाएगी उसके, दैट इज इंप्योरिटी डिफेक्ट। एक तो रेगुलर साइट में, प्रॉपर रेगुलर साइट्स में से host ion replace by foreign particle, या फिर host cation will be replaced by a cation with the higher oxidation state. ये दो पॉसिबिलिटीज हैं यहाँ पे। Next interstitial impurity defect. Interstitial defect आप ऑलरेडी पढ़ ही चुके हैं, या इंटरस्टिशियल गैप में आ जाता है दोस्तों, that smaller particle interstitial gap में आ जाएगा, प्रॉपर्टी ऑल टुगेदर चेंज हो जाएगी। Next is non stoichiometric defect, जिसमें मेटल डेफिशिएंसी डिफेक्ट है। डेफिशिएंसी यानी क्या, लेस यानी और लैकिंग, तो यहाँ पे मेटल पार्टिकल्स वो लैक कर लेंगे। Same over here similar particles है, जैसे कि NiO2 ये क्रिस्टल है, ठीक है, दिस इज NiO2। अब NiO2 में एक Ni and O, एक O two, Ni2 plus ions and एक O2 माइनस आयंस चाहिए, बराबर है। बट कभी कभार क्या होगा कि Ni ही खुद हायर ऑक्सीडेशन स्टेट से होगा, जैसे यहाँ पे हाईलाइट किया देखो Ni2 plus O, O2 minus, Ni2 plus O2 minus, but इस केस में Ni3 plus है, यानी प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं, प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट है। वैसे दूसरी जगह पे भी प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट है, यानी ऐसे एक दो जगह पे Ni2O के प्लेस पे रिप्लेसमेंट हो गई है Ni3 plus की, तो प्लस थ्री चार्ज आ गया, तो फिर इलेक्ट्रिकल इम्बैलेंस हो सकता है। इसीलिए रेगुलर साइट में से, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे रेगुलर साइट में से ओके Ni को क्या हो गया यहाँ पे, कंप्लीट वैकेंसी क्रिएट हो गई है। डन, ओके, तो दैट इज मेटल डेफिशिएंसी। तो एक डेफिशिएंसी है मेटल की, कमी है वहां पे, तो that is metal deficiency defect. Next is, uh, metal excess defect. यहाँ पे adding of metal, extra metal आ जाएगा, एक तो न्यूट्रल मेटल होगा या फिर मेटल आयन ऐड हो जाएगा। सी अगर आप जिंक ऑक्साइड को देखो तो एक Z N two plus ions और एक ओ टू माइनस आयंस चाहिए एक परफेक्ट, uh, Z N O यानी जिंक ऑक्साइड फॉर्म करने के लिए। बट कहाँ यहाँ पे क्या हो जाएगा कि इंटरस्टिशियल गैप में न्यूट्रल जिंक एटम भी एड ऑन हो जाएगा बच्चों, एड ऑन हो जाएगा वहां पे, तो मेटल नंबर एक्सेस हो गया, such a defect is metal excess defect. यहाँ पे, uh, पे मास भी इंक्रीज होगा, डेंसिटी भी इंक्रीज होगी। दूसरी एक की चीज है कि मेटल आयन शायद इंटरस्टिशियल गैप में आ जाएगा। देखो Z N two plus ions आ गया, आयन फॉर्म करेगा तो वो दो इलेक्ट्रॉन कहाँ गए, तो दो इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ पे व्हाइट डॉट आप देख सकते हैं, ये भी इंटरस्टिशियल गैप में एक्वायर हो जाएंगे दोस्तों। इससे भी वही चीज होगी कि ओवरऑल, अ, कह सकते हैं कि आप इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी तो मेंटेन है क्योंकि ये प्लस टू चार्ज और ये माइनस टू चार्ज, राइट, तो इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी तो मेंटेन है, बट प्रॉब्लम यह है कि मास इंक्रीज हो गया यहाँ पे, ठीक है। आगे बढ़ लेते हैं बाई एल्वियोलर आयंस, जहां पे रेगुलर साइट में से यू नो, uh, से एनायंस मिस हो जाएगा, एनायन निकल जाएगा वहां पे, राइट, और वो न्यू, वो अपने इलेक्ट्रॉन वहां पे छोड़ दिया जाएगा। In this whole crystal only anion will be left out as a pure atom and वो न्यू इलेक्ट्रॉन अपना वहां पे, uh, प्लेस अपना वहां पे रिलीज करके चला जाएगा। So that is called to be a by anion vacancy, यानी एनायन की यहाँ पे वैकेंसी आ गई। <clears throat> Electrical properties, yeah, electrical properties, what is conductor, insulator, semiconductor? Uh, conductor conduct electricity, insulator do not conduct electricity. And what about this semiconductor? Semiconductor having the you know uh, poor conductor of electricity, but in higher temperature it will increases, right? तो कुछ एग्जाम्पल जर्मेनियम, सिलिकॉन, ये कुछ एग्जाम्पल है सेमीकंडक्टर के दोस्तों, ठीक है। Next is bond theory. Bond theory में, uh, band theory we can see over here with the help of this diagram. अब आप देख सकते हैं कि ये जो, uh, metals are good conductor, why? Because the two band कौन सा है, conduction band and the, uh, this one valence band, यहाँ पे ज्यादा गैप नहीं है, बट इंसुलेटर में कंडक्शन एंड वैलेंस बैंड में बहुत ज्यादा गैप है, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे जंप नहीं हो पाएंगे, तो इलेक्ट्रॉन जंप नहीं हो पाएंगे, इसका मतलब इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है नहीं। सेमीकंडक्टर में मार्जिनल गैप है, स्मॉल गैप है दोस्तों, इसके वजह से अगर थोड़ा सा सेमीकंडक्टर को हीट कर ले तो वो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, I mean to से इलेक्ट्रॉन कंडक्टिव, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी वहां पे, ठीक है। चलो आगे बढ़ लेते हैं दोस्तों, ये तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी इन ऑल ये भी हमने कंप्लीट कर लिया, ठीक है। चलो last thing that is about the magnetic properties of the solid. Magnetic properties में तीन टाइप के प्रॉपर्टीज, अ, या कंपाउंड्स या सॉलिड मिलेंगे आपको। कौन सा है, that is diamagnetic, paramagnetic and ferromagnetic. ये डिपेंड होता है दोस्तों एक ही कॉन्सेप्ट पे, पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है या फिर पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन पेयर है या फिर नहीं है, समझ में आ रहा है। तो फिर डायमैग्नेटिक सब्सटेंस में क्या होगा, the compound having paired electron, paired electron है और उसके वजह से क्या होगा, वो मैग्नेटिक फील्ड से थोड़ा सा रिपेल करेंगे, ठीक है, paired electron, electron pair magnetic field से रिपेल करेंगे। एग्जांपल के ऊपर फोकस कर लेना दोस्तों, N two, F two, N A C L, H two O, C two, C six H six, ये कुछ एग्जांपल्स हैं।
Paramagnetic substance, paramagnetic substance में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे डेफिनेटली, ये देखो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के ऊपर फोकस करना है आपको, and then due to that they are attracted, weakly attracted towards the magnetic field, ठीक है। एग्जांपल कौन सा है, oxygen is a paramagnetic substance, C two plus ions, F E three plus ions, C R three plus ions, these are few examples of paramagnetic substance. आपको आइडेंटिफाई करने शायद पूछेंगे भी डायमैग्नेटिक है या फिर पैरामैग्नेटिक है and all. Hmm, ferromagnetic substance, ferromagnetic substance में भी वही होता है, क्या है, large number of unpaired electron, but unpaired electron है वैसे तो पैरामैग्नेटिक में भी है, but this is weakly attracted by magnetic field, and here ferromagnetic में which is strongly attracted by magnetic field, ठीक है, unpaired electron but strongly attracted by magnetic field, that is the difference between paramagnetic and ferromagnetic. Example Fe, CO, Ni, gadolinium, CrO2, these are few examples, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा ये पूरा टॉपिक हमने पूरा चैप्टर कवर कर लिया है, जहाँ पे हमने डिफेक्ट कंप्लीट कर लिया है, जहाँ पे हमने टाइप्स ऑफ यूनिट सेल, उसमें नंबर ऑफ पार्टिकल्स कितने होते हैं, उनकी पैकिंग एफिशिएंसी कितनी होती है, क्या फॉर्मूलेज होते हैं to find out the radius, क्या फॉर्मूलेज होता है to volume of unit cell, everything, सारी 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 चीजें हमने यहाँ पे कवर कर ली। The formula related with the density, the formula related with the number of, uh, say particle present in the x gram of a metal, volume of a unit cell, ये सारी चीजें हमने कंप्लीट कर ली, including what that is types of uh, types of, uh, unit cell, उसके, uh, उसके फिर कैरेक्टरिस्टिक्स, प्रॉपर्टीज एंड ऑल। तो गाइज अभी हमारा, uh, बात आ जाती है कि हमें अभी इसके ऊपर एमसीक्यूज करना है। तो प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पे रिकॉल करेंगे, ठीक है। और आपको एक टास्क वही होगा कि आपको मैक्सिमम ये सारा कंटेंट के ऊपर प्रैक्टिस करनी होगी, ओके। मैं ये पूरे, uh, तो नहीं ले पाऊंगा मैं सारे एमसीक्यूज, उतना वीडियो लंबा हो जाएगा फिर, तो, तो मैं कुछ important and the previous year के जो पूछे हैं related with this all this topics, ये मैंने सिलेक्ट किए हैं कुछ, तो वो हम लोग करेंगे और आपको ऐसे ही कुछ एमसीक्यूज के फिर प्रैक्टिस करनी है दोस्तों। तो चलो आगे बढ़ते हैं for the MCQ. The number of atoms in 2.4 gram of BCC crystal with the edge length, uh, 200 picometre, जहां पे गिवन थिंग्स है दैट इज डेंसिटी 10 ग्राम पर सीएम क्यूब होगा उसका यूनिट, बट ऑब्वियस, ठीक है। नंबर ऑफ एटम फाइंड करना है, यहाँ पे कौन सा, अ, क्रिस्टल है, बीसीसी है, तो बीसीसी के लिए नंबर ऑफ एटम्स के लिए फॉर्मूला लिखेंगे पहले, नंबर ऑफ एटम्स या नंबर ऑफ एटम्स, ठीक है। तो number of atoms in x gram, formula क्या है, x into N upon rho into A cube, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे x कितना है, दैट इज 2.4 ग्राम दे दिया है, that we have to take 2.4 gram into N, N यानी क्या हो जाएगा यहाँ पे, एन यानी number of atoms in, in the unit cell crystal कौन सा दिया है, दैट इज बीसीसी, तो बीसीसी में एटम्स है 2 divided by edge length, sorry density है, density is 10 into edge length is कितना है 200 पिकोमीटर, 200 पिकोमीटर, ठीक है। तो 200 पिकोमीटर तो 200 इंटू टेन टू माइनस टेन करना है हमें, which is in centimetre cube, ठीक है। तो आपको कभी भी जो पिकोमीटर में लेंथ, एज लेंथ दी होगी उसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है। हमने ऑफलाइन, अ, जो रेगुलर लेक्चर्स थे एचएससी के उसमें भी पढ़ा है कि जो भी एज लेंथ दी होगी पिकोमीटर में उसको टेन टू माइनस टेन कर देना है। ओके, तो ten to minus ten metre. अब आप इसको सिंपली कैलकुलेट करेंगे तो आपको जो कैलकुलेशन इफ आई डू, ठीक है, तो कैलकुलेशन अगर मैं कर लूँ तो कितना आंसर आ जाएगा यहाँ पे, let me check, that is 2.4 into कितना है, that is 2 divided by 5 into 200 cube, right? Okay, so that answer is actually आ जाता है that is 6 into ten raised to 22, 23, 19, 19. Okay, this correct answer sir is 6 into ten raised to 22. ये एक आंसर आ जाता है। या यहाँ पे यू नो जस्ट सिंपली आपको एक कैलकुलेट करना है दोस्तों, ये फॉर्मूले में मैंने वैल्यू भी पुट कर ली, यू जस्ट कैलकुलेट तो you will be getting answer over here, that is 6 into ten raised to 22, ठीक है। तो this way you have to just calculate simply. ये 2019 में कुछ क्वेश्चन आया था, रिसेंटली ही पूछा है, ठीक है। Which type of defect has the presence of cation in the interstitial site, ठीक है, presence of a cation in the interstitial site, okay, uh, interstitial, which type of a defect has the presence of a cation in the interstitial site? Cation interstitial site में चाहिए बच्चों, ठीक है। अब आप फ्रेंकल या शॉटकी डिफेक्ट ले लो तो वो कंप्लीट वैकेंसी है, ठीक है, बट कैटायन अगर इंटरस्टिशियल में साइट में चला जाता है, Schottky defect, vacancy defect, Frenkel defect, आपने एक और चीज पढ़ी थी that is metal deficiency defect. Metal deficiency defect अगर आपको ध्यान में होगा तो वो जो पार्टिकल्स है वो आ जाता है किसमें, इंटरस्टिशियल साइट्स में। तो metal deficiency defect is the correct option, देखिए that is the metal deficiency defect, that is uh, which type of a defect has the presence of cation in the interstitial site, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, that is which of the following compound shows both Schottky defect and Frenkel defect? Schottky Frenkel दोनों डिफेक्ट, शॉटकी डिफेक्ट में कैटायन एनायन, अ, प्रेजेंट होता है, फ्रेंकल डिफेक्ट में भी कैटायन एनायन प्रेजेंट होता है। शॉटकी डिफेक्ट में वैकेंसी आ जाती है, फ्रेंकल में क्या हो जाता है, इक्वल कैटायन एंड एनायंस की वैकेंसी आ जाती है दोस्तों। अब, अब अगर आप ध्यान दे दो, KCl, AgCl, AgBr and AgI, uh, AgI, AgCl and AgBr and KCl ये ऑप्शन है। सिल्वर के सारे एक्चुअली सॉल्ट वो वैसे बताते हैं, but if you go for AgBr, AgBr shows, अगर हमने एग्जांपल्स भी पढ़ा वहां पे, दोनों टाइप के यू नो आपको डिफेक्ट बताएगा, शॉटकी भी और फ्रेंकल डिफेक्ट भी बताएगा, ठीक है।
Select a ferromagnetic material from the following. Ferromagnetic last topic हमने किया भी है, ferromagnetism and all, ferromagnetism, diamagnetism, paramagnetism. अब यहाँ पे मेरा क्वेश्चन फेरोमैग्नेटिज्म का है, डायमैग्नेटिक के लिए पूछेंगे, पैरामैग्नेटिक के लिए पूछेंगे, ओके, ऐसा भी होगा। फेरोमैग्नेटिक में बच्चा क्या होता है, unpaired electron but attracted towards the magnetic field. तो हमें ऐसा सब्सटेंस देखना है जो कि attracted towards the magnetic field. देखो oxygen is a having unpaired electron, ठीक है, but that is called to be a paramagnetic substance, क्योंकि वो वीकली अट्रैक्टेड है या फिर अट्रैक्टेड नहीं होता ज्यादा, ठीक है। क्रोमियम एक ऐसा है शायद जहां पे अट्रैक्शन आ जाती है towards the magnetic field, nickel है, क्रोमियम है, आयरन के साथ इनकी मैग्नेटिक फील्ड की तरफ। बेंजीन प्योर ऑर्गेनिक कंपाउंड नहीं है। डाईहाइड्रोजन मोनोक्स-, मोनोक्साइड, ठीक है, dihydrogen monoxide that is H two O actually, dihydrogen monoxide, ये एच टू ओ, ठीक है। अब यहां पे अट्रैक्ट होने वाला जो सब्सटेंस है chromium oxide, hmm, chromium oxide, okay, which definitely have that ability, you know, जो कि अट्रैक्ट होता है टुवर्ड्स द मैग्नेटिक फील्ड। तो दोस्तों ये कुछ हमने क्वेश्चंस यहाँ पे सेलेक्ट किए थे जो कि PYQs ही है इनफैक्ट, तो डिफरेंट टॉपिक से रिलेट करता है, जैसे न्यूमेरिकल्स भी यहाँ पे हो गया, डिफेक्ट्स रिलेटेड हमने कंप्लीट कर ली, पैकिंग एफिशिएंसी रिलेटेड कंप्लीट किए कुछ क्वेश्चंस। तो इस तरह से गाइस हमने यहाँ पे सॉलिड स्टेट कंप्लीट किया है, जहाँ पे सारा theory part as well as most important numericals, sorry not numericals, MCQs हमने कवर किए हैं दोस्तों। तो आई होप आपको गाइस ये पूरा सेशन, ये पूरा, उम, टॉपिक अच्छा लगा होगा। अ, नेक्स्ट वीडियो में एक और चैप्टर के साथ दोस्तों आता है, तब तक bye bye and take care.